People and history के लेटेस्ट बायोग्राफी अलर्ट के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
हमारे चहेते सुपरस्टार्स के बारे में यूं तो बहुत सी बातें प्रचलित हैं, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जो ज़रा छिपी सी रहती हैं, जिन्हें ज़रा गहराई से जानने की ज़रूरत है।
<laughs> अभी तो मैं खुद ही बच्चा हूँ।
ओह, तो आपकी शादी नहीं हुई?
नहीं, लेकिन शादी का इरादा है, पर अभी तक ऐसी कोई लड़की नहीं मिली जो मेरी पसंद हो।
Sanjeev Kumar, इनका नाम हरिभाई जरीवाला था, ये तो सभी जानते हैं, लेकिन साहब ये फिल्माले एक्टिंग स्कूल का हिस्सा थे। जी हाँ, शुरुआत तो इन्होंने रंगमंच से ही की और उसके बाद पीडी शनॉय जो कि इनके टीचर थे, उनसे इन्होंने अभिनय सीखा फिल्माले एक्टिंग स्कूल में और फिल्माले स्टूडियो की फिल्मों में काम भी किया।
मेरा दिल मानता है तुम परोपकार की देवी हो।
रहने दो, रहने दो, क्यों मस्का मार रहे हो?
मस्का आदमी को थोड़ी लगाया जाता है, रोटी पे लगाया जाता है।
एक और गहरी बात जो आपको हैरान कर देगी, पृथ्वीराज कपूर अपने ज़माने के बहुत ही बड़े एक्टर माने गए। उन्होंने एक नाटक देखा, उस नाटक में एक अभिनेता एक बहुत ही बूढ़े आदमी का किरदार निभा रहा था और वो आदमी कोई और नहीं, वो Sanjeev Kumar थे। नाटक के मंचन के कुछ दिनों के बाद Sanjeev Kumar साहब पृथ्वीराज कपूर साहब से मिले और कहा कि बड़ा अच्छा लगा आप नाटक देखने आए। पृथ्वीराज कपूर Sanjeev Kumar को बिना मेकअप के पहचान ही नहीं पाए। उन्होंने कहा, हाँ, वो उस व्यक्ति ने, उस एक्टर ने बूढ़े आदमी का किरदार बहुत अच्छा निभाया था, मुझे वो नाटक बहुत अच्छा लगा। और Sanjeev Kumar को बहुत हैरत हुई कि अरे वो मैं ही था, आप पहचान नहीं पाए क्या? और उनका ना पहचानना ही Sanjeev Kumar के लिए सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट बना।
मालिक, दयाल दयाल ये कह रहे हैं कि मुझे पिक्चर चलना है, कैसे जाऊं?
तो जाना है, आप जाइए।
ये बात भी कम लोग जानते हैं कि आखिर ऐसा क्या था कि इन्होंने कभी शादी नहीं की।
तुम्हें शादी करनी ही पड़ेगी।
दरअसल Sanjeev Kumar को लगता था कि उनके परिवार पे एक शाप है, कोई भी पुरुष 50 साल की उम्र का आंकड़ा पार नहीं कर सकता। ठीक वैसा हुआ भी, इनके भाई भी चले गए, इनके पिता भी 50 साल का आंकड़ा पार नहीं कर पाए थे और Sanjeev Kumar खुद 47 साल की उम्र में ये दुनिया छोड़ चल बसे। हाँ, ये बात जरूर रही कि फिल्म अभिनेत्री और गायिका सुलक्षणा पंडित के साथ इनके रिश्ते की बातें हुई, पर वो रिश्ता भी मुकम्मल ना हो पाया। ऐसी और भी बड़ी जबरदस्त दास्तानें सिर्फ People and History पर।
महान प्रतिभाओं के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History.